हेलो दोस्तों नमस्कार स्वागत आप सबीका हमारी योटी चैनल पैसी की बात में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि 2021 में भारत के अंदर में कौन से 10 नय बैंक खुलने वाले हैं हम लोग एक एक करके उनके बारे में पूरा डीटेल जानेंगे कि आखिर में ये जो बैंक खुलने वाले हैं ये जो एंटीटीज हैं ये आज की डेट में भारत के अंदर में कर क्या रहे हैं उससे पहले मैं आपको एक चीज बता दू कि भारत के अंदर में बैंक खुलने के लिए टोटल आठ एंटीटीज ने आवेदन किया है वो का यहां पर अवेदन किया है और चार एंटिटीज ने यहां पर small finance bank खोलने का अवेदन किया है जिसमें से दो बीदेशी कंपनिया है और एक सरकारी बैंक है और बाकी के यहां पर private कंपनिया है और जिसमें से दो individuals हैं तो सबसे पहले हम लोग इन आठों के बारे में जान लेते हैं कि आखिर में यह आज के डिट में इंडिया के अंदर में कर क्या रहे हैं सबसे पहले हम लोग बात करते हैं UAE Exchange Finance Service Private Limited यह एक्चुली United Arab Emirates के कंपनी है जो कि अलग-अलग countries में foreign exchange करने का काम करती है इसके अलावा other services भी यह provide करते हैं जैसे कि यह आज के डेट में टोटर 40 countries में यह operate कर रहे हैं और इनका majority काम है जैसे कि मान लो आपको UK में पैसा भीजना है तो आप simply इनके office में जाओ इंडिया के अंदर में यह बैंगलोर में located है और अलग-अलग जगों में इनका branches भी है तो आप simply इनके office में जाओ वहाँ पे आप इंडिया रूपिस दो और वो UK के अंदर में वो पाउंड ट्रांसफर करते हैं या फिर आपको जैसे बीदेश में कहीं घूमने जाना जैसे कि मान लो आप USA में जाते हो तो आपको USA की US डॉलर जाहिए तो आप simply इनके office में इंडिया रूपिस लेके जाओ और आपको वहाँ पे डॉलर मिल जाएगा तो इस तरीके का है सर्विस प्रवाइड करने का काम करते हैं और ये इंडिया के अंदर में इसी परकार की सर्विस प्रवाइड करते हैं जैसे कि इनका पहला सर्विस है foreign exchange करना है और दूसरा यहां पे travel and holidays plan भी गरते हैं जैसे travel ticket होगारा बेशते हैं जैसे जैसे नॉर्मल एक माई trip होगारा क तो उस तरीके के काम भी ये लोग करते हैं. और साथ में ये लोग Gold Loan भी प्रवाइड करते हैं और Money Transfer करने का जो की मैं आपको आल्रेडी बता चुका, तो Money Transfer करने का यहां पर काम करते हैं. इसके अलावा यहां पर अधर जैसे Insulence Service भी प्रवाइड करते हैं तो यह एक cooperative bank ने यहाँ पे universal bank के लिए यहाँ पे license के लिए एक आवेधन किया है जिसका नाम है रेपको bank जिसका आप यहाँ पे full form देख सकते हो रेपरेटरिस जो भी इनका pronunciation है cooperative finance and development bank इनको short form में बोलते हैं हम रेपको bank तो इन्हों ने यहाँ पे universal bank के लिए यहाँ पे एक आवेधन किया है लेकिन आपको रेपको bank के बारे में यहाँ आदि मैं आपको बताओं तो यह एक government की company है मतलब government का यह cooperative bank है जिसमे government of India का share लगबग 73% के आसपास में है और इसके अलावा यहाँ पे state government का भी share है जैसे टमिलाडू government का यहाँ पे share है 2.91% इसके बाद फिर आंदरपर्दिस government का यहाँ पे share है 1.73% इसके बाद में फिर यहाँ पे केल्रा का भी यहाँ पे share है 0.59% इसके अलावा करनाटका का भी यहाँ पे share है जो Universal Bank के लिए आवेदन किया है वो है चेतन इंडिया Finance Credit Private Limited और चेतन इंडिया Finance Credit Private Limited ये actually एक NGO है लेकिन NGO के अंदर में एक company के रूप में काम करता है मतलब एक NBFC company है तो ये लोग क्या करते हैं NGO and NBFC company के help मतलब इनका ही एक subsidy है उसके help से ये लोग क्या करते हैं जूलर area में छोटी-छोटे उद्योग के लिए यहाँ पर loan होगरा प्रोवाइड करते हैं जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर ग्रामीड इलाकों में यहाँ पर दुकान होगरा खोलना या फिर जैसे कुछ उद्योग उगरा लगाना चोटा मोटा उद्योग उगरा लगाना तो इस तरीके का यहाँ पर finance करने का यहाँ पर काम करते हैं तो यह कल के डेट में यहाँ पर इन्होंने banking license के लिए आवेदन किया है तो चेतन ने इंडिया finance private limited का आपको भविस्य में आपको bank भी देखने को मिल सकता है इसके बाद में जो universal bank के लिए अगला आवेदन है वो किया है पंकज वैस जी ने और इनकी साथ में अधर लोग भी है यहाँ पर लेकिन mainly यहाँ पर पंकज वैस जी का नाम है और पंकज वैस जी कोन है यह afe city bank के bank कर रहा चुके हैं तो इनका bank आपको भविस्य में देखने को मिल सकता है अभी इनके bank का नाम क्या होगा इसके बारे में भी कोई भी जानकारी नहीं है जब इनको license मिल जाता है इसके बार में फिर पता चलेगा कि इनके bank का नाम क्या होने वाला है इसके बार में फिर जो Small Finance Bank के लिए आवेधन किया है उसके बारे में हम लोग जानते हैं तो जो पहला आवेदन है उसका नाम है V-Soft Technology Private Limited तो V-Soft Technology क्या है ये एक्चुली क्या करता है जो कोपरेटिव बैंक है या फिर रूलर एरिया के जो बैंक है उनको यहाँ पर टेक्नलोजी प्रवाइड करने का काम करता है में लिए इनका काम है Core Banking Service यहाँ पर प्रवाइड करना तो इन्हों ने भी यहाँ पर Banking License के लिए आवेदन किया है और ये जो कंपनी है ये USA की कंपनी है और 1996 से ये अपरेट कर रहा है और USA की जो State है Georgia वहाँ की एक कंपनी है तो भवी से मैं आपको V-Soft का यहाँ पर Small Finance Bank आपको देखने को मिल सकता है इसके बाद में Small Finance Bank खोलने के लिए जो अगला आवेदन किया है उनका नाम है CityGut City Service Co-operative Bank Limited ये actually एक Co-operative Bank है जैसा कि इसके नाम से भी इस पर्ष्ट हो रहा है और ये actually केरल में इसका Headquarter है और केरल की ये Co-operative Bank है तो इन्होंने यहाँ पर Small Finance Bank खोलने के लिए आवेदन किया है तो 2021 में आपको यहाँ पर CityGut का यहाँ पर Small Finance Bank आपको देखने को मिल सकता है इसके बाद में Small Finance Bank खोलने के लिए अगला आवेदन किया है अखिल कुमार गुपता ने यह एक्चुली भारते इंटरपराइजर्स के वाइस चेर्मेन रह चुके है तो इन्होंने यहाँ पर Small Finance Bank खोलने के लिए आवेदन किया है अब क्या इनको Small Finance Bank खोलने के लिए लाइसेंस मिलता है और इनकी बैंक क्या नाम रहेगा यहाँ पर ग्रामीड इलाकों में यहां पर लोन गराव प्रोईड करना जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हूं मैं आपको नीचे स्क्लल करके दिखा रहा हो आप यहाँ पर देख सकते हैं यहां पर चोटे-छोटे उध्योगोगों की सेटप के लिए यहाँ पे South India में यह काम करते हैं और इनका Headquarter चिन्नी में है और इंडिया में अभी एक गिने चुने State में अभी यह operate कर रहे हैं तो भवी से मैं आपको यहाँ पे द्वारा छेतरी है Small Finance Bank आपको देखने को मिल सकता है तो यह तो हमने यहाँ पे बाट किया यहाँ पे आठ बैंक के बारे में तो यहाँ पे दो और बैंक कौन-कौन से है तो यह एक आपको पता होगा कि Bad Bank खुलने वाला है और दूसरा आपको पता होगा कि यहाँ पे Development Bank खुलने वाला है जिसका Announcement निर्मला सितरमन्जी ने किया था और Bad Bank काफी जल्दी खुलेगा और इनको दो लाग करोड का यहाँ पे बिसनस मिलने वाला है तो जो मैंने यहाँ पे तीन Government Bank के बारे में बात किया था उसमें से एक तो हो गया आपका Bad Bank और दूसरा हो गया आपका Development Bank और तीसरा जो आपका हो गया यहाँ पे रेपको Bank अब रेपको Bank में Government क्या करेगी अब इसका पता नहीं है क्योंकि यहाँ पे Government of India का सेर है लगबाग 70% तो यहाँ पे Government यहाँ पे अपना सेर बेजती है या फिर क्या करती है इनको ही पता है इसके अलावा UAE Exchange and BSoft Technology यहाँ पे BDC कमपनिया है जो इंडिया के अंदर में Bank खुलना चाहती है तो दोस्तों इस वीडियो में वस इतना ही I hope आपको वीडियो पसंदा को है यदि आपको वीडियो पसंदा को तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा और यदि आप चाहें तो अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ में इस वीडियो को सेर कर सकते हैं ताकि उनको भी पता चाल सकते हैं कि भारत के अंदर में कौन से 10 ने पैंक खुलने वाले हैं और हमारे motivation के लिए और आपको notification मिल सके इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं सब्सक्राइब करने के बाद में बेल आइकन को भी दोबा सकते हैं